सुरा मेरे नज्च तम्मड को नवर्मनी सिखा पजिंग समोधियामी सुरा मेरे नज्च तम्मड को नवर्मनी सिखा चौदे फरवरी 2021 को एक बहुत मैपोन मीटिंग का निम्मंतर न मिला वीदा पिवली की तरफ से जिसमें सभी तरह की लोग सभी तरह के संटर चलाने वाले एकटे हुए वहाँ एक व्यक्ति जो बुजरु थे काफी उन्होंने अपनी बात रखी और बात रखते में सबसे पहले कहा कि मैरे बाबा साहब को अपनी आँखों से देखा है और फिर उन्होंने जो बात की वो बात जो विशयता वहाँ पर के सब को जुड़ना है और जोड़ना है उससे कुछ मैस नहीं खाते थी सारा उन्होंने संस्मिर्णर, अपनी बात, अपना नाम वो सब वहाँ उन्होंने बताना सुरू किया लगब 20 मट हो पूरे जितने लोग आये थे उनका कीमती 20 मट खा गए क्योंकि सब्जेट पर बात रखनी चाहिए बात यह थी कि जुड़ना है और जोड़ना है तो कैसे सब लोग जुड़े हैं, कैसे नाल नालू है जब बात मुझे करनी थी तो मैंने कहा कि भई, हमने तो बावा सापको देखा नहीं हमें तो शर्म आनी चाहिए, हमें तो डूप के मर ज़रा चाहिए क्योंकि हम तो बावा सापको देख नहीं पाए तो वो थोड़े से नाराज हो गए उन्होंने कहा जी कि आप कटाक्ष कर रहे हो मैंने कह भई, अगर कटाक्ष किया है तो आपको मैं सौरी बोलता हूँ, छमा मांता हूँ पर यह है कि आपने यहाँ 20 मिनट पूरी सभाका ले लिया आपने एक बात नहीं कही आप अपना संस्मर्ट, अपनी जो कहानी है उसको लिखकर एक एक पर्चे कर हमको दे देते फेस्टूब पर डाल देते, यूटूब पर डाल देते आप गुजर्व हो, खाली बावा साथ को देखना कोई योग विता नहीं है अच्छी बात है, आपने बावा साथ को देखा है क्योंकि जब कोई बड़ा लेता होता है तो लोग मीटिंग में जाते हैं, तो लापो कवड़ो लोग उसको देखते हैं और देखकर जो भी होता है, कुछ लोग अच्छा काम करते हैं कुछ लोग ज़्यादा काम करने कुछ करते हैं कुछ और भी आगे का सोच नहीं मगर आप जिस अंदाज में यहां बता रहे हैं कि मैंने बावा साथ को देखा है ऐसा लगता है कि जैसे आप कोई योगता बता रहे हैं तरसल यह योगता नहीं है यह तो incident है जैसे मैंने जितने भी पूर के लेता हैं जो मर चुके हैं और जो मेरी उम्र में थे मैंने उनको देखा है अब मैं किसी मीटिंग में जाके सबसे पहले sentence यही बोरूं कि मैंने फराने नेता को देखा है तो क्या मत्रवे देखने का क्योंकि मैं काम की बात तो कर नहीं रहा और आगे बढ़ने का मेरे पास कोई विचार है नहीं और मैं sentence सुनाओं कि मैं उस मेले में गया था फिर मैंने महां मेले पे चड़ा फिर मैं पुर्डी की टेहनी पे चड़ा फिर मैंने महां से जंडा हिलाया फिर महां मन से किसी विक्ति नहीं यह कहा फिर ऐसे बोला फिर ये बोला उसका तो कोई संदर्व है नहीं क्योंकि यहां सर्समाणों की मिटी तो है नहीं तो यहां समस्या है कि आपात कल आया हुआ है यहां समस्या है कि एमर्जनसी आई हुई है पर बावा साब का काम तो नहीं हो रहा है, बावा साब का काम तो खतम हो गया, तुम्हारे आखों के सामने, तुम्हारे नेताओं के सामने, तुम्हारे नेताओं के द्वारा भी हुआ है, यानि नेताओं की मौन सहमत ही है, तुकि नेता एकटे नहीं हुए, नेता अगर जो पढ़े पहले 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 ऑई सब्सक्राब है यह ज१ान को आगे घड़ाना है आप वाँस आपको देखा बहुत अच्छी बात है मगर ये कोई quality या और education नहीं है education तब होती जब आप ये कहते कि बाबा साब ये बचा के लाए और मैंने इसको बचाने के लिए ये काम किया तो सभा में कुछ 20 नट का फायदा होता अभी तो 20 नट का कीमती का नुटसान हो गया एक सभा लगती है उसमें इतने साहे लोग अपना पैसा ख्रिश कर गयाते है जो आइविन करने वाला है वो भी खाना पानी के अंध्याम करता है जगे के अंध्याम करता है कुर्सी मेश के अंध्याम करता है टेलीफोन वेरा करता है खबर पहुचाता है तो ये सारा मिला कि इतना पैसा इतना टाइम इनर्जी लगती है और आपने 20 मिट ख़रा कर दिया तो रिजट तो कुछ आया नहीं तो फिर आपने कहा बावा साथ को देखा कैसा देखा बावा साथ को आपने बावा साथ को देखा नहीं है बावा साब ने कहा है सनुटित हो जाओ इसमें कोई इफवड नहीं है किंतु परतु नहीं है इखटे होने का मदद इखटे होना है और जिसको इखटे नहीं होना है वो अपने घर का रास्ता नापे क्योंकि बिना संकन के कुछ नहीं होता बावा साब ने ऐसा ही कहा है अज़ने माद संगं सरेनं गच्छामू संगं सरेनं गच्छामू तू थी अंपी बुद्धं सर्णं गच्छाम।